नमस्कार आप देखने ग्लोबल इंडिया टीवी और मैं हूँ आपके साथ प्रियाश शेर्फा आई नेज़ डालते हैं खबरों की और अंजर बरवानी रोड जेनिंग में अख्यात बदमाशो द्वारा चोरी करने की घटना को अंजाम देने पर पुलस नी प्रकरण की गंभरता को देखते हुए एकस्पी श्री दिपकमाश शुकला के दवारा एडिशनल एकस्पी श्री आदी प्रजापती के नैतरुत में पुलिस की टीम गठित की गई तदहा घ्यात आरुपियों की गिरफतारी हितु दस हजार रुपे इनाम की घोशना की गई टीम के दुवारा लगातार तलाशकर साथी साइबर की मदद सी अनितत थे जो टाने गए इवं चार संदिक दे चुनहित की गए है जिनमें इस दो आरुपी अदन से हम अलावा थाना तांडा इवं शंकर अजनारी थाना बाग को गिरफत में लिया गया है जिनके पुराने अपराथिक रिकार्ट चेक करने पर सभी के पुर्व अपराथिक रिकार्ट पाए गये है आरुपी अदन में चोरी की मश्रू का 1,10,000 इवं आरुपी शंकर पिदा मगर सेह भील से नगदी पिचातर हजार रुपे जब्त की है प्रक्रेन में कुल मश्रू का 1,50,000 रुपे है गैंग के फरार आरूपियों की तलाश पलस टीम द्वारा लगातार की चार रही है जल्द ही उक्त फरार आरूपियों को गिरफ़तार किया जाएगा ग्लोबल इंडिया टीवी बढ़वानी से जीला भीरू सुरेंदर वर्मा की रिपोर्ट थाना अंजड छेतर का है जिसमें की 22-23 दिसंबर को साकेत जिनिंग में चोरी हुई थी लगबग 5 लाख रुपए वहां से चोरी हुए थे तबी से हमने हमारे दो SGOP के नित्रतों में और हमारी साइबर की टीम लोकल हमारी थाने की टीम लगातार उस पे काम कर रहे थी इसमें हमारी पुरी टीम ने काम करते हुए चार लोगों को चिन्हित किया जो की जिला धार के थे इसमें से दो लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार भी किया है और इसमें से दो लाक रुपए जो कि वहाँ से चोरी हुए थे उनमें से बरामत किया है पुलिस ने दो अन्यार रुपी फरार है जिनके तलास जारी है और एक लगभग 15 दिन के जो हमारा एक मुख्विर तंदर था उसको भी सक्री किया और जो तकनीकी सक्षते उसके आधार पर भी काम करते हैं हमारी टीम ने इसमें एक मतुपून सफ़ता हासिल किया